गुड मॉर्निंग बच्चों, आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग भारत के प्रधानमंत्री पर बात करेंगे। देखिए, जीएस के चाहे जो भी पेपर हो, चाहे जिस लेवल के पेपर हो, वो इंटरमीडिएट लेवल हो अथवा स्नातक लेवल हो अथवा वो कमीशन का वो सवाल हो, भारत के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति से जुड़े हुए सवाल अवश्य आते हैं, वो चाहे प्रत्यक्ष सवाल हो अथवा अप्रत्यक्ष सवाल हो। भारत के राष्ट्रपति के बारे में पहले चर्चा किया जा चुका है। आज का हमारा ये वीडियो सेशन में भारत के प्रधानमंत्री के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग किस किस टॉपिक को लेकर चलेंगे प्रधानमंत्री के ऊपर, थोड़ा उसको एक बार देख लिया जाए, उस टॉपिक के सिनो, सिनोप्सिस को देख लेते हैं। तो चलिए, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है भारत के प्रधानमंत्री। तो आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग पहले बात करेंगे कि प्रधानमंत्री के कौन कौन से क्रम हैं। सबसे पहले बात होगा कि कौन कौन से लोग किस क्रम में प्रधानमंत्री बने। सेकंड, हम लोग बात करेंगे कि ये जो प्रधानमंत्री हुए हमारे देश में, तो उनके बारे में कुछ खास बातें यदि हैं, कुछ स्पेशल बातें हैं, कुछ इंटरेस्टिंग बातें हैं, पहले उन चीजों को देखेंगे। तो स्पेशल फैक्ट देखेंगे जो कि प्रधानमंत्री के ऊपर आधारित होंगे। स्पेशल फैक्ट देखेंगे जो कि आपके एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। जो तीसरा हम लोग जो इसमें विश्लेषण करेंगे प्रधानमंत्री से संबंधित, वो करेंगे उनके द्वारा लिखे गए बुक्स, ठीक है ना, उनके किस प्रधानमंत्री ने कौन सी किताबें लिखी, किताब और लेखक से संबंधित सवाल अवश्य आते हैं, ठीक है। चलिए, जो फोर पॉइंट हम लोग देखेंगे कि उनके समाधि स्थल है ना, किस किस प्रधानमंत्री के कौन कौन से समाधि स्थल हैं, ठीक है, और वो कहाँ हैं। और इसके बाद हम लोग अल्टीमेटली अंतिम में देखेंगे कि किस प्रधानमंत्री के समय में कौन कौन से इवेंट हुए हैं, ठीक है। तो चलिए, आज का हमारा ये फाइव पॉइंट पर हम लोग बात करेंगे। ये फाइव पॉइंट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है ना, ये फाइव पॉइंट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे। सबसे पहले हम लोग क्रम को देखेंगे कि किस भारतीय प्रधानमंत्री के क्या क्या क्रम है, पहले कौन आए उसके बाद कौन आए। सेकंड, हम लोग देखेंगे कि किस प्रधानमंत्री के बारे में कौन सी खास बातें हैं। थर्ड, हम लोग देखेंगे प्रधानमंत्री द्वारा लिखे गए कुछ किताबों को देखेंगे, ये किताब और लेखक के तौर पर प्रश्न जरूर आते हैं। इसके बाद चौथा में हम लोग समाधि पर थोड़ा सा चलेंगे, देखेंगे कि किन की समाधि कहाँ है। और पांचवा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि किस प्रधानमंत्री के समय में कौन कौन सी घटनाएं हुई। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं क्रम से। सबसे पहले हम नंबर वन पॉइंट को लेकर चलते हैं। चलिए क्रम में देखते हैं कि भारतीय प्रधानमंत्री के क्या क्या क्रम है, और ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्रम पर बात करते हैं। क्रम में सबसे पहले हम देखते हैं कि सबसे पहले पंडित नेहरू आए, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू आप सभी जानते हैं। चलिए सेकंड में हम देखते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री बने। जब प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का निधन हो गया तो उस समय जो नेक्स्ट जो प्रधानमंत्री बने वो लाल बहादुर शास्त्री बने।
चलिए, लाल बहादुर शास्त्री उसके बाद के प्रधानमंत्री हुए। इसके बाद इंदिरा गांधी बनी, इसके बाद इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी। चलिए नेक्स्ट हम आते हैं, इंदिरा गांधी के बाद जो प्रधानमंत्री बने वो मोरारजी देसाई बने। ये प्रधानमंत्री का क्रम है, मोरारजी देसाई बने। चलिए इसके बाद के जो नेक्स्ट प्रधानमंत्री थे वो चौधरी चरण सिंह थे। इसके बाद के जो नेक्स्ट प्रधानमंत्री थे वो चौधरी चरण सिंह थे। इसके बाद फिर एक बार इंदिरा गांधी पुनः सत्ता में वापस आई, तो इसके बाद फिर इंदिरा गांधी देखने को मिलेगा। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद फिर इनके पुत्र राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने। राजीव गांधी के बाद जो नेक्स्ट जो प्रधानमंत्री हुए वो हुए विश्वनाथ प्रताप सिंह, जिसको हम लोग शॉर्ट में वीपी सिंह भी कहते हैं, ठीक है ना। वीपी सिंह इनका ये पॉपुलर नाम है, विश्वनाथ प्रताप सिंह इनका पूरा नाम हुआ। इसके बाद के अगले प्रधानमंत्री चंद्रशेखर बने। नेक्स्ट प्रधानमंत्री चंद्रशेखर के बाद के जो प्रधानमंत्री बने वो पीवी नरसिम्हा राव बने। पीवी नरसिम्हा राव बने। पीवी नरसिम्हा राव के बाद नेक्स्ट जो प्रधानमंत्री हुए थोड़े समय के लिए वो अटल बिहारी वाजपेयी हुए। इसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी के बाद जो हो नेक्स्ट जो प्रधानमंत्री हुए वो देवगौड़ा हुए। एस डी देवगौड़ा इनका पूरा नाम है, लेकिन देवगौड़ा के रूप में ये ज्यादा जाने जाते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारे जो प्रधानमंत्री हुए वो इंद्र कुमार गुजराल हुए। इसके बाद के जो नेक्स्ट प्रधानमंत्री हुए इंद्र कुमार गुजराल के बाद वो बने अटल बिहारी वाजपेयी, एक बार पुनः सत्ता में वापस आए अटल बिहारी वाजपेयी। नेक्स्ट हमारे जो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के बाद बने वो थे मनमोहन सिंह, डॉक्टर मनमोहन सिंह। और मनमोहन सिंह के बाद जो अभी देश के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं वह है नरेंद्र मोदी। तो बच्चों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये ये चार्ट है आपके लिए। खासतौर पर इसमें कभी-कभी बीच वाला जो भाग है ना उसको सजाने को देता है। जैसे कि अगर मान के चले, अगर हम एक सिंपल तरीके से बात करें तो सवाल ऐसे आपको देखने को मिलेगा कि इसमें आ, दे देगा कि चौधरी चरण सिंह, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, वीपी सिंह और चंद्रशेखर। ये जो मिडिल जो भाग है ना ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। शुरुआत तो शुरुआत का जो हिस्सा है ना उसको याद रखना आसान है, लेकिन ये जो भाग है ना इसको याद रखना थोड़ा सा टिपिकल चीज है।
तो क्रम से देते हैं कि किसके बाद कौन प्रधानमंत्री आए। तो खासतौर पर आपको ये पार्ट और आपको ये पार्ट आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना होगा, बाकी सब आसान है। जवाहरलाल नेहरू पहले प्रधानमंत्री थे, इसके बाद लाल बहादुर शास्त्री नेक्स्ट प्रधानमंत्री हुए, इसके बाद इंदिरा गांधी, श्रीमती इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी, इसके बाद मोरारजी देसाई हुए। तो ये क्रम हुआ प्रधानमंत्री का। चलिए अब हम लोग पॉइंट, ये तो पॉइंट वन की बात थी, अब हम पॉइंट टू की बात करते हैं कि पॉइंट टू में अब हम सारे प्रधानमंत्री के बारे में कुछ स्पेशल बातें देखेंगे, ये किस प्रधानमंत्री के बारे में क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं। चलिए तो हम लोग अब स्टार्ट करते हैं अब कुछ स्पेशल फैक्ट, ठीक है ना। अब हमारा जो नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो प्रधानमंत्री के बारे में स्पेशल फैक्ट होगा, ठीक है ना, कुछ खास तथ्य होंगे। चलिए देखिए, जो सबसे लंबे समय तक जो प्रधानमंत्री रहने का जो श्रेय है वो जवाहरलाल नेहरू को है। तो सर्वाधिक लंबा कार्यालय कार्यकाल किसका रहा है? सबसे लंबा, सबसे लंबा कार्यकाल वो है जवाहरलाल नेहरू का है कार्यकाल। चलिए ये पॉइंट नंबर वन हुआ, ठीक है ना। ये पॉइंट नंबर वन हुआ कि सबसे लंबा जो कार्यकाल है लगभग सत्रह वर्ष का कार्यकाल है ना, ये आ, मतलब जवाहरलाल नेहरू का कार्यकाल था। चलिए इसके बाद देखते हैं इसके विपरीत सबसे छोटा कार्यकाल, सबसे कम अवधि का कार्यकाल, सबसे छोटा अथवा कह दे सबसे कम अवधि का जो कार्यकाल था वो था चौधरी चरण सिंह का, वो था चौधरी चरण सिंह का कार्यकाल जो था वो सबसे छोटा कार्यकाल था, एक साल से भी कम इनका कार्यकाल था, ठीक है ना, एक साल से भी कम इनका कार्यकाल था, आप ऐसा समझे। जो तीसरा इंपॉर्टेंट बात है कि किस प्रधानमंत्री ने है ना लोकसभा का सामना नहीं किया। जाहिर सी बात है कि चौधरी चरण सिंह का कार्यकाल सबसे छोटा कार्यकाल था, तो इन्होंने ही लोकसभा का सामना नहीं किया होगा। तो प्रधानमंत्री, चलिए सवाल इस तरह से बनेगा, प्रधानमंत्री जिन्होंने जिन्होंने लोकसभा का सामना नहीं किया, सामना नहीं किया, वो प्रधानमंत्री थे चौधरी चरण सिंह। चूंकि इनका कार्यकाल सबसे छोटा था, स्वाभाविक है कि यही एक प्रधानमंत्री होंगे जिन्होंने लोकसभा का सामना नहीं किया। चलिए चौथा और इंपॉर्टेंट बात क्या है, वे प्रधानमंत्री जिन्होंने अपने कार्यकाल को पूरा होने से पहले ही इस्तीफा दे दिया, वो थे मोरारजी देसाई, ठीक है ना। मोरारजी जो देसाई थे वो अपने कार्यकाल पूरा होने के पहले ही अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। तो प्रधानमंत्री, चलिए सवाल इस तरह से बनता है, प्रधानमंत्री जिन्होंने अपने कार्यकाल पूरा होने के पहले पूरा होने के पहले इस्तीफा दिया हो, ठीक है, तो ये प्रधानमंत्री कौन थे? ये प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। ये प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई, जिन्होंने कार्यकाल पूरा होने से पहले ही, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलिए हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं। चलिए नंबर पांच की ओर देखते हैं। वो प्रधानमंत्री जो सबसे पहले राज्यसभा से चुनी गई थी, ठीक है ना, वो लोकसभा से नहीं थी, वो राज्यसभा से थी और वो थी श्रीमती इंदिरा गांधी। ठीक है, तो प्रधानमंत्री है ना, सबसे पहला प्रधानमंत्री राज्यसभा से आने वाली है ना, सबसे पहला सबसे पहला राज्यसभा से से आने वाली प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी, ठीक है ना। लेकिन कुछ बाद में भी कुछ और लोग राज्यसभा से प्रधानमंत्री बने, ठीक है ना। राज्यसभा से अन्य प्रधानमंत्री कौन कौन हुए? अन्य प्रधानमंत्री इसी में ऐड कर दिया जाता है, ठीक है ना, जो राज्यसभा से बिलोंग करते थे, जो राज्यसभा से जुड़े थे से जुड़े थे वो थे आपके देवगौड़ा, वो थे आपके आई के गुजराल और वो थे मनमोहन सिंह, ठीक है ना। इन इन्होंने मतलब इन्होंने जो प्रधानमंत्री की तरफ जो पैर रखा वो राज्यसभा से रखा, मनमोहन सिंह। मतलब इंदिरा गांधी के अलावा ये इतने प्रधानमंत्री थे, ठीक है ना, ये इतने प्रधानमंत्री थे जिन्होंने मतलब देवगौड़ा, आई के गुजराल और क्या कहते हैं मनमोहन सिंह, ठीक है ना, इंदिरा गांधी के अलावा राज्यसभा से बनने वाले ये मतलब कि क्या कहते हैं ये प्रधानमंत्री थे। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे की ओर ले चलते हैं। चलिए नेक्स्ट बात आ, क्या है, नंबर सिक्स पॉइंट पर आते हैं कि भारत की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री अभी तक जो रही हैं वो श्रीमती इंदिरा गांधी। भारत की एकमात्र भारत की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? तो श्रीमती इंदिरा गांधी। चलिए हम बात करते हैं वैसा प्रधानमंत्री जो कि हिंदी क्षेत्र से नहीं जुड़े थे। देखिए अब तक के भारत के जो भी प्रधानमंत्री हुए एक लंबे समय तक उनका संबंध हिंदी भाषी राज्यों से था, लेकिन पीवी नरसिम्हा राव भारत के पहले ऐसे प्रधानमंत्री हुए जो कि नॉन हिंदी बेल्ट से बिलोंग करते थे, ठीक है ना। चलिए तो हम कह सकते हैं कि पहला माना गैर, इसको इस तरह से समझा जाए, गैर हिंदी, ठीक है ना, नॉन हिंदी इसको कहिए, गैर हिंदी का मतलब नॉन हिंदी, ठीक है ना, भाषी राज्य से, ठीक है ना, बनने वाला बनने वाला पहला प्रधानमंत्री पहला प्रधानमंत्री कौन थे? तो नरसिम्हा राव। इसको सिंपल भाषा में कहें तो नरसिम्हा राव, जो कि साउथ इंडिया से ये प्रधानमंत्री बने थे। चलिए अब हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं, नंबर एट में आते हैं। चलिए, पहला सांसद है ना, जो कि बाद में प्रधानमंत्री भी बने, पहला सांसद जिन्होंने यूएन जनरल असेंबली में हिंदी में भाषण दिया, वे थे अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है ना। पहला पार्लियामेंटेरियन थे वो, पहला सांसद, ठीक है ना, जो बाद में प्रधानमंत्री भी बने, ठीक है ना, जिन्होंने United Nations United Nations General Assembly में जनरल असेंबली में हिंदी में भाषण दिया, हिंदी में भाषण दिया, वे थे अटल बिहारी वाजपेयी। बहुत इंपॉर्टेंट, वे थे अटल बिहारी वाजपेयी। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं नंबर नाइन की ओर। पहला गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री, ठीक है ना, कांग्रेसी प्रधानमंत्री का एक लंबा लिस्ट है, लेकिन उसी में जो कांग्रेस से जो बाहर के जो प्रधानमंत्री थे वो मोरारजी देसाई थे, ठीक है ना। पहला आप ऐसे समझिए गैर कांग्रेसी, पहला गैर कांग्रेसी, ठीक है ना, प्रधानमंत्री, ठीक है ना, वो थे मोरारजी देसाई थे, वो मोरारजी देसाई थे। चलिए नंबर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। चलिए अब हम बात को हम आगे लेके चलते हैं। अगला ये टर्म काफी इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। सबसे देखिए अब हम आगे चलते हैं। अपने पद पर रहते हुए, है ना, देहांत होने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? वे प्रधानमंत्री जिनका पद पर रहते निधन हुआ था, वे कौन कौन प्रधानमंत्री थे, ठीक है ना। अपने पद पर रहते हुए, अपने पद पर रहते हुए, अपने पद पर रहते हुए दिवंगत, मतलब डेड हो जाना, ठीक है ना, दिवंगत प्रधानमंत्री कौन कौन हुए। चलिए इसको शॉर्ट में समझिए, यानी कि वे प्रधानमंत्री जो अपने पद पर रहते हुए डेथ जिनका हुआ था, वे थे सबसे पहले तो नेहरू थे, ठीक है ना, जवाहरलाल नेहरू का जो निधन पद पर रहते हुआ था, तो जवाहरलाल नेहरू। चलिए इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो लाल बहादुर शास्त्री पद पर रहते हुए इनका देहांत हुआ था, लाल बहादुर शास्त्री। चलिए लाल बहादुर शास्त्री, और जो तीसरा थी वो थी इंदिरा गांधी, सॉरी जवाहरलाल नेहरू, ये प्रथम राष्ट्रपति सॉरी प्रधानमंत्री हुए जिनका पद पर रहते देहांत हुआ था। दूसरा थे लाल बहादुर शास्त्री जिनका पद पर रहते देहांत हुआ था। तो ये जो पद पर रहते हुए देहांत होने वाले ये दो प्रधानमंत्री, और तीसरा जिनका हत्या कर दिया गया था वो थी इंदिरा गांधी, उनका बॉडीगार्ड नहीं उनका हत्या कर दिया था। चलिए, तो ये जो बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं आपके लिए, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। इसी तरह के ज्यादा से ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। कुछ और फैक्ट देख लेते हैं। चलिए नंबर ग्यारह की ओर आते हैं। देखिए, सबसे युवा भारत में अभी तक के जो प्रधानमंत्री हुए हैं वो हुए हैं राजीव गांधी। सबसे कम उम्र, यानी कि इसको आप समझिए कि सबसे युवा भारत के प्रधानमंत्री, भारत के बारे में बात हो रहा है। चलिए, भारत के जो प्रधानमंत्री थे वो थे राजीव गांधी। 40 साल में ये प्रधानमंत्री बन गए थे, राजीव गांधी थे। जबकि सबसे वृद्ध है ना, इसी में अगर जोड़ देते हैं तो सबसे वृद्ध, सबसे उम्रदराज, ओल्डेस्ट, सबसे जो वृद्ध, तो ठीक है ना, भारत के प्रधानमंत्री थे वो थे मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई जो थे वो सबसे ज्यादा उम्र के थे, 81 साल में, है ना, इक्यासी साल में ये भारत के प्रधानमंत्री बने थे। चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं। चलिए, अब वैसे प्रधानमंत्री जो प्रधानमंत्री बनने के पूर्व किसी राज्य के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, ठीक है ना, तो वे प्रधानमंत्री, वे प्रधानमंत्री जो है ना, जो मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, राज्यों के मुख्यमंत्री भी रह चुके हों, तो वैसे कौन-कौन से प्रधानमंत्री हों जिन, जिन्होंने मुख्यमंत्री के पद पर भी अपने दायित्व को दिया है। चलिए, अब ऐसे प्रधानमंत्री में आते हैं तो मोरारजी देसाई मिलेंगे, सबसे शुरू से लेते हैं मोरारजी देसाई। चलिए, इसके बाद चौधरी चरण सिंह, इसके बाद चौधरी चरण सिंह। चलिए, इसके बाद हम आते हैं तो उसके बाद हमें मिलते हैं वीपी सिंह, ठीक है ना, विश्वनाथ प्रताप सिंह, वीपी सिंह, ठीक है ना, ये यूपी के मुख्यमंत्री बने थे। इसके बाद आते हैं देवगौड़ा, ये कर्नाटक के मुख्यमंत्री बने थे, ठीक है ना, देवगौड़ा। और इसके बाद हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो कि गुजरात के मुख्यमंत्री थे, ठीक है ना, नरेंद्र मोदी। तो ये जो प्रधानमंत्री हैं, ये क्या कहने का तात्पर्य क्या है कि सॉरी, ये जो प्रधानमंत्री हैं, ये ये सब जो प्रधानमंत्री हैं ना, ये देश के विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्री के पद पर भी ये आसीन हो चुके हैं। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। चलिए नंबर थर्टीन पॉइंट को अब हम लोग देखते हैं। थर्टीन पॉइंट हमारे लिए क्या है, वे प्रधानमंत्री जिनको विदेश मंत्री भी वे रह चुके हैं, मतलब पद पर, प्रधानमंत्री पद पर पहुंचने के पहले वो विदेश मंत्री का भी पद संभाल चुके हैं, ठीक है ना। चलिए थोड़ा सा देखा जाए, वैसे प्रधानमंत्री जो पूर्व में, पहले पूर्व में विदेश मंत्री भी रह चुके हों, ठीक है ना। तो ऐसे दो प्रधानमंत्री हुए, एक हुए हमारे अटल बिहारी वाजपेयी, एक हुए हमारे अटल बिहारी वाजपेयी, और जो दूसरे हुए वो थे इंद्र कुमार गुजराल, ठीक है ना। ये ऐसे दो प्रधानमंत्री थे जो कि ये विदेश मंत्रालय का भी पद संभाल चुके थे, इंद्र, ठीक है ना, कुमार गुजराल। चलिए देखिए, भारत में जो एक ही बार एक ही व्यक्ति कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में आसीन हुए हैं, वो हैं गुलजारी लाल नंदा। एक ही प्रधानमंत्री हैं, एकमात्र प्रधानमंत्री हैं जो कि एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर के तौर पर भी उन्होंने भूमिका निभाई है दो बार, और इत्तेफाक से दोनों बार तेरह तेरह दिनों के लिए। तो एकमात्र कार्यवाहक, आप इसको इंग्लिश में समझिए तो एक्टिंग कार्यवाहक प्रधानमंत्री, ठीक है ना, अगर इसको इंग्लिश में कहा जाए तो एक्टिंग, ठीक है ना, prime minister, acting prime minister, और ये रह चुके हैं गुलजारी लाल नंदा, गुलजारी लाल नंदा। चलिए हम बात को हम आगे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट लेकर चलते हैं जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे। चलिए, वो व्यक्ति जो प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी भी संवैधानिक पद पर आसीन नहीं था, मतलब कि वो कोई भी पद पर आसीन पहले नहीं थे, ठीक है ना। वो कौन से लोग थे? तो जब राजीव गांधी, वो पेशे से ना पायलट थे। राजीव गांधी जो थे ना वो पेशे से पायलट थे, और इसके बाद चंद्रशेखर। तो वे प्रधानमंत्री, वे प्रधानमंत्री जो पद पद धारण करने के पहले, पद धारण करने के पहले किसी संवैधानिक पद पर, संवैधानिक पद पर आसीन नहीं थे, आसीन नहीं थे। तो ये भाई कौन ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो कि संवैधानिक पद पर पहुंचने से पहले, सॉरी, इस पद पर धारण करने से पहले किसी भी संवैधानिक पद पर आसीन नहीं थे? तो वे हैं आपके राजीव गांधी, जैसे कि अभी मैंने बात किया है, वह हैं राजीव गांधी, और जो दूसरे हुए वह है चंद्रशेखर, चंद्रशेखर। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं, नंबर 16 में आते हैं, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये सब बहुत आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात। चलिए चलिए, पीवी नरसिम्हा राव एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री थे जो कि पद पर जाने से पहले वो किसी सदन के सदस्य नहीं थे, ना वो लोकसभा के सदस्य थे ना राज्यसभा के सदस्य थे। तो पीवी नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री बनने के समय, ठीक है ना, इसके बारे में इंपॉर्टेंट बात क्या है, पीवी नरसिम्हा राव, ठीक है ना, प्रधानमंत्री बनने के समय, प्रधानमंत्री बनने के समय, ठीक है ना, किसी सदन के, किसी सदन के सदस्य नहीं थे। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट बात, देखिए ये सब बात जो है ना, ये मतलब आप समझिए कि इसकी जितनी तारीफ किया जाए, अगर एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से मैं बात करूं तो उतने कम है, ठीक है ना। ये पीवी नरसिम्हा राव ऐसे हमारे पहले प्रधानमंत्री थे जो कि इस पद पर जाने के समय किसी भी सदन के सदस्य वो नहीं थे। चलिए अब हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं, नंबर सत्रह में आते हैं, देखते हैं नंबर सत्रह क्या है जो इंपॉर्टेंट बात है। वे प्रधानमंत्री जो भारत रत्न पा चुके हैं, यानी कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले ऐसे कौन-कौन से प्रधानमंत्री हुए। तो सबसे पहले हम आते हैं नेहरू, सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू, चलिए जवाहरलाल नेहरू। इसके बाद आते हैं लाल बहादुर शास्त्री। इनको जो भारत रत्न मिला था ना मरणोपरांत, मतलब, मतलब मरने के बाद मिला था। तो लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री को जो मिला था ना वो मरणो मरणोपरांत मिला था। इनको जो भारत रत्न मिला था वो मरणोपरांत मिला था। इसके बाद अन्य जो हैं प्रधानमंत्री जिनको भारत रत्न मिला है वह है इंदिरा गांधी, ठीक है, इंदिरा गांधी। इसके बाद है मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई। इसके बाद है गुलजारी लाल नंदा, गुलजारी लाल नंदा। और इसके बाद है अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है ना। ये ऐसे प्रधानमंत्री हुए जिन्हों जिनको भारत रत्न प्राप्त हुआ है। तो भारत रत्न प्राप्त होने वाले ये प्रधानमंत्री हुए। चलिए अब हम बात करते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, ठीक है ना, किन किन देशों ने, है ना, अवार्ड दिया है। ये आज के संदर्भ में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लेटेस्ट बात है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भले भारत रत्न नहीं मिला हो, लेकिन दुनिया के बहुत प्रमुख देशों ने अपने यहाँ के सबसे बड़ा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है ना हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी को दिए हैं। देखते हैं कि मोदी साहब को मिलने वाले विदेश से किन किन देशों ने अपने सबसे highest civilian award mister Modi को दिए हैं। चलिए मिस्टर मोदी के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। नंबर अट्ठारह, किन किन देशों ने है ना नरेंद्र मोदी को अपने हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड से नवाजा है, थोड़ा सा उसको देखते हैं। सऊदी अरब, देखिए सऊदी अरब, संयुक्त राज्य अमीरात यूएई इसको शॉर्ट में कहते हैं, मालदीव, भूटान, सॉरी भूटान, रूस, देखिए अमेरिका, ठीक है ना, ये ऐसे ऐसे देश हुए, फिलिस्तीन, अफगानिस्तान, ठीक है ना, ये ऐसे देश हुए, बहरीन, जिन्होंने अपने यहाँ के या तो उनके सबसे हाईएस्ट वो सिविलियन अवार्ड हुए, या तो किसी फॉरेनर्स के लिए वो सबसे बड़े जो सिविलियन अवार्ड जो उनके पास था उन्होंने मिस्टर मोदी को सुशोभित किया। यानी कि मिस्टर मोदी को इन देशों ने अपने यहाँ के सबसे बड़े अवार्ड से सम्मानित किया। तो चलिए ये तो रहा भारतीय प्रधानमंत्री के बारे में स्पेशल बातें। हाँ, एक बात और मैं मेंशन करना चाहूंगा कि एक हमारे भारतीय प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई हुए, जिनको पाकिस्तान ने अपना सबसे सर्वोच्च सिविलियन अवार्ड दिया था निशाने पाकिस्तान के नाम से, ठीक है ना। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि पाकिस्तान का जो निशाने पाकिस्तान है, ठीक है ना, उसको आ, मतलब आ, मोरारजी देसाई को वो दिया गया। तो पाकिस्तान का सबसे सर्वोच्च सम्मान, पाकिस्तान का है ना सर्वोच्च नागरिक सम्मान, सर्वोच्च नागरिक सम्मान पाने वाले पाने वाले भारतीय प्रधानमंत्री, थोड़ा सा अजूबा लग रहा है, थोड़ा सा अटपटा लग रहा है कि पाकिस्तान का सबसे सर्वोच्च सम्मान किसी भारतीय प्रधानमंत्री को कैसे मिल जाए, लेकिन चूंकि ये हुआ था, चूंकि भारत और पाकिस्तान के बीच के रिलेशन उनके समय में कुछ सुधार हुए थे, ठीक है। तो पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पाने वाले भारतीय प्रधानमंत्री कौन थे? तो वो थे मोरारजी देसाई। चलिए अब हम बात को हम आगे लेके चलते हैं। अब हम बात करेंगे कि किस किस प्रधानमंत्री ने कौन कौन सी किताबें लिखी। ये किताब और ऑथर वाले मामले तो अक्सर आते रहते हैं, चाहे परीक्षा चाहे जिस लेवल का हो, किताब और ऑथर हमेशा देता है। उसमें प्रधानमंत्री द्वारा लिखी गई किताबें, राष्ट्रपति द्वारा लिखी गई किताबें खास महत्व के होते हैं। तो चलिए अब हम लिखते हैं बुक्स, देखते हैं बुक्स।
और उनके ऑथर्स कौन-कौन हुए, किस बुक्स को किन्होंने लिखा। चलिए तो बुक्स और ऑथर्स देखा जाए। प्रधानमंत्री, यहाँ ऑथर्स जो होंगे वो प्राइम मिनिस्टर्स होंगे, यहाँ जो ऑथर्स होंगे वो प्राइम मिनिस्टर्स होंगे। चलिए तो स्टार्ट किया जाए अपनी सीरीज को। चलिए सबसे पहले आते जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वह ग्लिम्स ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री। अब चूंकि इंग्लिश में है तो थोड़ा सा इंग्लिश पढ़ना होगा। Glimpse of world history famous किताब था ये, आप ऐसा समझिए। ये नेहरू एक बहुत बड़े लेखक भी थे, ठीक है ना। इसको लिखा गया 1934 ईस्वी में और इसके जो लेखक थे शॉर्ट में लिखा जाए तो वो नेहरू। आप यहां से समझ सकते हैं कि मैं नेहरू क्या कह रहा हूं, वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। चलिए ठीक है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया बहुत टॉप क्लास का इनका ये किताब, वर्ल्ड फेम किताब डिस्कवरी ऑफ इंडिया, भारत की खोज, इसको अगर हिंदी में कहा जाए तो इसको 1946 में लिखा गया, ठीक है ना। और इसके भी जो लेखक थे वो नेहरू थे। नेहरू अपने समय के एक उच्च कोटि के लेखक थे, ठीक है ना। और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब डिस्कवरी ऑफ इंडिया जब नेहरू लिखे थे तो उस समय वो कहाँ थे, वह अहमदाबाद फोर्ट में ना कैद हुए थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया कहाँ लिखा गया, किस जगह पर लिखा गया, किस जेल में लिखा गया, या वो बाहर, वो जेल से बाहर थे। तो ये तब लिखा गया जब अहमदाबाद फोर्ट में नेहरू जी कैद थे, ठीक है ना। 1946 की ये बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलिए माई ट्रूथ, नेक्स्ट किताब की ओर हम बात करते हैं, माई ट्रूथ। तो इसके जो लेखक हैं, लेखिका हैं, वो इंदिरा गांधी, श्रीमती इंदिरा गांधी, ठीक है ना। ये श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा लिखी गई एक फेमस किताब है माई ट्रूथ। चलिए पीपल एंड प्रॉब्लम, अगला हम आते हैं तो हमें किताब मिलता है पीपल एंड प्रॉब्लम। इसकी भी जो लेखिका है वो इंदिरा गांधी है, ठीक है, पीपल एंड प्रॉब्लम। चलिए हम आगे चलते हैं, एबोलिशन ऑफ जमींदारी, ठीक है ना। अब हम आगे बढ़ते हैं, एबोलिशन ऑफ जमींदारी, चौधरी चरण सिंह। चौधरी चरण सिंह एक्चुअली किसान के नेता थे। तो इस तरह के किताब को अगर आप देखते हैं ना तो आप गेस कर सकते हैं कि कोई किसान का जो चैंपियन होगा, किसान के कॉज का जो चैंपियन होगा, वही इस तरह की किताबों को लिख सकता है। जमींदारी का खात्मा, ठीक है ना, चौधरी चरण सिंह इसके लेखक हैं, चौधरी चरण सिंह इस किताब को लिखे हैं। चलिए एबोलिशन ऑफ जमींदारी, हम आगे बढ़ते हैं तो हमें मिलता है the story of my life. हम आगे बढ़ते हैं तो हमें मिलता है the story of my life. चलिए कुछ और देखते हैं तो नेचर केयर, हमारा अगला जो किताब है वह है नेचर केयर।
और एक बड़ा अटपटा नाम है ना कि हाँ, एक बड़ा अटपटा नाम है miracle of urine therapy, miracle of miracle of urine therapy किताब का नाम है, ठीक है ना। इसको इसको मूत्र से नहीं समझा जाए। ये तीनों किताब जो लिखा गया है ये लिखा गया है मोरारजी देसाई द्वारा, ये मोरारजी देसाई द्वारा। हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग उन किताबों को देख रहे हैं जो भारतीय प्रधानमंत्रियों द्वारा लिखे गए हैं और वो कुछ महत्व की किताबें हैं। चलिए बात को हम लोग आगे कैरी करते हैं, मोरारजी देसाई से चीज को आगे ले चलते हैं। तो चलिए इसके बाद लिखते हैं every time I woke up, ये किताब का नाम है every time I woke up, ये सब किताब का नाम है और इसको लिखने वाले बीपी सिंह थे। ये बीपी सिंह रॉयल फैमिली से है ना, ये रॉयल फैमिली से बिलोंग करने वाले। इनके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता दूं कि वीपी सिंह जो थे ना, ये एक रॉयल फैमिली, एक खानदानी, एक मतलब रईस परिवार से ये संबंधित ये प्रधानमंत्री थे, रॉयल फैमिली से बिलोंग करते थे। चलिए every time I woke up. इसके बाद हमारा नेक्स्ट है जिंदगी का कारवां, जिंदगी का कारवां, ठीक है ना, इसको हिंदी में भी हम देख सकते हैं, जिंदगी का कारवां। और इसको लिखने वाले थे चंद्रशेखर, इसको लिखने वाले थे चंद्रशेखर। चलिए हम आगे बढ़ते हैं तो मिलता है हमें चेंजिंग इंडिया। हम आगे मिल बढ़ते हैं तो मिलता है चेंजिंग इंडिया। इसके जो लेखक थे मनमोहन सिंह, इसके जो लेखक थे वो थे मनमोहन सिंह। इसके बाद आते हैं एग्जाम वॉरियर, बहुत फेमस किताब है ना, नरेंद्र मोदी द्वारा लिखा गया बहुत फेमस किताब, चूंकि एग्जाम वॉरियर्स के बारे में हमेशा वो बात भी करते हैं, ठीक है ना, स्टूडेंट को लेकर के वो ज्यादा सेंसिटिव है, ठीक है। एग्जाम वॉरियर्स ये लिखा गया है नरेंद्र मोदी द्वारा। और एक और किताब है, ठीक है ना, एग्जाम वॉरियर जो लिखा गया है वो नरेंद्र मोदी द्वारा लिखा गया है। और एक फेमस किताब जो है वो, ठीक है ना, नरेंद्र मोदी द्वारा लिखा गया है। और एक फेमस किताब है ज्योति पुंज, ज्योति पुंज, इनका भी जो लेखक हैं वो नरेंद्र मोदी हैं। तो ये किताब रहा और उनसे जुड़े हुए हमारे देश के प्रधानमंत्री रहे। चलिए अब हम लोग कुछ और मिसलेनियस बातों को देखेंगे, देखेंगे कि किस प्रधानमंत्री का समाधि स्थल कहां पर है। समाधि स्थल से रिलेटेड सवाल आपको जरूर देखने को मिल जाएंगे कि कौन से प्रधानमंत्री को कहां मतलब श्रद्धांजलि दिया जाता है उनके दिवस पर। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है आपके लिए। चलिए तो अब हम नेक्स्ट सीरीज को आगे लेके चलते हैं। हमें क्या मिलेगा, समाधि स्थल। हमारा जो इस बार टॉपिक है समाधि स्थल। अब हम देखेंगे समाधि स्थल और इनसे जुड़े हुए प्रधानमंत्री, कि कौन से प्रधानमंत्री का कौन सा समाधि स्थल है। चलिए तो अब इस सीरीज को हम लोग शुरू करते हैं।
शांतिवन, अब हम आगे बढ़ते हैं तो हमें मिलता है शांतिवन। शांतिवन एक समाधि स्थल है और यह है जवाहरलाल नेहरू का, यह है जवाहरलाल नेहरू का। चलिए विजय घाट, हम आगे बढ़ते हैं तो हमें मिलता है विजय घाट। विजय घाट जो समाधि स्थल है यह है लाल बहादुर शास्त्री का। चलिए इसके बाद हम आगे मिलते हैं शक्ति स्थल। अब आप ऐसे समझिए कि जो इंदिरा गांधी थी ना वो शक्ति के पर्याय थी, तो जाहिर सी बात है कि उनको याद रखना आसान है। शक्ति स्थल है तो इंदिरा गांधी बहुत पावरफुल लेडी थी, ठीक है ना, तो आप यहां से याद रखा जा सकता है। लाल बहादुर शास्त्री पाकिस्तान के साथ युद्ध में विजय हुए थे और तो इसको याद रखा जा सकता है कि विजय घाट तो पाकिस्तान में विजयी लाल बहादुर शास्त्री, इसलिए विजय घाट इनका समाधि स्थल होगा। इंदिरा गांधी शक्ति की प्रतीक थी और तो शक्ति स्थल उनका समाधि स्थल होगा। याद रखने का ये सब अपना वे है। तो शक्ति स्थल से, शक्ति स्थल किसका समाधि स्थल है, तो वो श्रीमती इंदिरा गांधी का है। चलिए इसके बाद आते किसान घाट। अब अब जैसे कि मैंने अभी थोड़ा देर पहले बात किया कि जो चौधरी चरण सिंह थे वो किसानों के बहुत बड़े हितैषी थे। जाहिर सी बात है कि उनका जो समाधि स्थल होगा किसान से रिलेटेड होगा, या किसान घाट अगर किसान से रिलेटेड कोई समाधि स्थल है तो वो चौधरी चरण सिंह का ही होगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं किसान घाट। किसान घाट का संबंध किससे है? चौधरी चरण सिंह से है। चलिए हम लोग बात को आगे लेकर चलते वीर भूमि। अब बताइए शक्ति और शक्ति का पर्यायवाची शब्द है वीर, नहीं शक्ति और वीर एक सा मिलता है तो वीर स्थल। अब ये इंदिरा गांधी के पुत्र थे राजीव गांधी, जाहिर सी बात है कि शक्ति और वीर जो चीज है वो आपस में सिनोनिम्स का काम कर सकता है। ये सब याद रखने का एक वे है। तो वीर स्थल का संबंध किससे है? तो राजीव गांधी से है। राजीव गांधी से वीर स्थल का संबंध है। इसके बाद आते जननायक स्थल, जननायक स्थल और यह है चंद्रशेखर। चंद्रशेखर बलिया, इनका जो आ, जो विधा जो इनका जो संसदीय क्षेत्र है वो बलिया है और बलिया में ये काफी पॉपुलर हैं। तो जाहिर सी बात है कि जननायक है ना, ये पीपल के लीडर हैं, ये पीपल के लीडर हैं, तो इनका जो समाधि स्थल जननायक टाइप से ही कोई ना कोई होगा। तो जननायक स्थल किनका समाधि स्थल है? तो ये चंद्रशेखर का है, ये बलिया में काफी लोकप्रिय है। चलिए इसके बाद आते हैं स्मृति स्थल। इसके बाद आते हैं स्मृति स्थल और स्मृति स्थल जो है वो इंद्र कुमार गुजराल का है, आई के गुजराल, इंद्र कुमार गुजराल का है। चलिए और लास्ट बात है सदैव अटल। वाह, नाम भी वैसा ही है और इनका समाधि स्थल भी वैसा ही है। सदैव अटल किसका है? अटल बिहारी वाजपेयी का है।
अटल बिहारी वाजपेयी का ये समाधि स्थल है। तो बच्चों ये रहा हमारा समाधि स्थल और उनसे जुड़े हुए प्रधानमंत्री। चलिए अब हम लोग कुछ और बातें देखते हैं जो कि प्रधानमंत्री से रिलेटेड होंगे और वो काफी इंपॉर्टेंट होंगे। चलिए अब हम बात को हम आगे लेके चलते हैं। अब हम लोग बात करेंगे किस प्रधानमंत्री ने क्या क्या स्लोगन दिया, इनके नारा क्या क्या नारा था, कौन से प्रधानमंत्री किस नारे के लिए मशहूर थे, थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। ये नारे से संबंधित सवाल अक्सर आते रहते हैं, ठीक है ना। किस प्रधानमंत्री ने अपने शासनकाल में कौन कौन से नारा दिया, ये नारा किसी ना किसी पृष्ठभूमि में दिया गया है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि प्रधानमंत्री द्वारा दिया गया स्लोगन्स क्या है। स्लोगन्स, नारा, आप ऐसे समझिए, स्लोगन्स कहिए या स्टेटमेंट कहिए, एक ही चीज है। स्लोगन्स कहिए या स्टेटमेंट कहिए। चलिए तो हम लोग अब देखेंगे स्लोगन्स या स्टेटमेंट, और अगर हिंदी में कहें तो नारा, उपदेश, चलिए जो भी हो। चलिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आराम हराम है। देखिए ये अपने समय का ना सर्वाधिक ये चर्चित ये ये मतलब नारा था, आराम है हराम नहीं, आराम हराम है, ये नारा दिया गया था, ठीक है ना, जवाहरलाल नेहरू द्वारा। ये नारा दिया गया था जवाहरलाल नेहरू द्वारा। इसी संदर्भ में देखा जा सकता है, है ना, कि आलस को त्यागो, कास्ट ऑफ your laziness, है ना। उन्होंने एक और कहा था कास्ट ऑफ your laziness, अपने आलस को दूर करो। इसी के संदर्भ में कहा जा सकता है अपने आलस्य को दूर करो, आलस्य को दूर करो, ठीक है ना। ये जवाहरलाल नेहरू का ही स्टेटमेंट था। एक बहुत उनका फेमस स्टेटमेंट है, टॉप क्लास का स्टेटमेंट है, who lives if India dies, ठीक है ना, अंग्रेजी में है who lives if India dies. इसका मतलब ये होता है कि अगर भारत ही मर जाएगा तो जिएगा कौन, मतलब तात्पर्य है कि, कि भारत मर जाएंगे तो सभी को मरना होगा। ये जवाहरलाल नेहरू का ये तीन बहुत ही फेमस स्टेटमेंट है। चलिए इसके बाद आते हैं जय जवान जय किसान। हमारा अगला है जय जवान जय किसान। ये 1965 में दिया गया बहुत ही फेमस नारा था, ठीक है ना, जय जवान जय किसान। चलिए ये जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री द्वारा दिया गया है। चलिए इसके बाद इसमें अटल बिहारी वाजपेयी एक चीज जोड़े, जय जवान जय किसान जय विज्ञान।
ठीक है ना। इसमें अटल बिहारी वाजपेयी इसमें जोड़े बात, है ना, जय विज्ञान इसमें ऐड किए, एक अलग से ऐड किए जय विज्ञान। पहले था जय जवान जय किसान, उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक है ना, लाल बहादुर शास्त्री ने इस, इस नारा को दिया था। इसके बाद जब पोखरण में जब परमाणु विस्फोट हुआ अटल बिहारी वाजपेयी के प्रधानमंत्री के काल में, तो उन्होंने उसमें एक शब्द जोड़ दिया जय विज्ञान, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी। चलिए इसमें मोदी जी ने एक चीज और जोड़ा, बहुत फंटास्टिक चीज जोड़ा, जय जवान जय किसान जय विज्ञान, और मोदी जी ने इसमें जोड़ दिया जय अनुसंधान। तो ये बात मोदी जी द्वारा जोड़ा गया है। तो ये स्लोगन्स हैं जो कि भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा दिए गए हैं। एक इंपॉर्टेंट स्लोगन है, आ, वो है बहुत इंपॉर्टेंट स्लोगन है, वो है गरीबी हटाओ। गरीबी हटाओ का नारा किन्होंने दिया? चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, गरीबी हटाओ। और ये जो नारा दिया गया था इंदिरा गांधी द्वारा दिया गया था। चलिए तो ये प्रमुख स्लोगन्स हैं और उनके ये स्लोगन्स जिन जिन प्रधानमंत्रियों के बारे में द्वारा दिया गया है वो आपके सामने है। चलिए अब हम थोड़ा सा और भी कुछ मिसलेनियस पॉइंट को देखेंगे मेन पॉइंट पर जाने से पहले कि किस किस प्रधानमंत्री के क्या क्या उपनाम थे, निकनेम, ठीक है ना। अब हम लोग चलेंगे उपनाम, सॉरी अब हम लोग चलेंगे उपनाम और क्या कहते हैं, चलिए अब हम लोग चलते हैं उपनाम, ठीक है ना, उपनाम और उनसे जुड़े हुए प्रधानमंत्री, और उनसे जुड़े हुए प्रधानमंत्री कि कौन कौन सा उपनाम किस किस प्रधानमंत्री के समय में दिया गया। चलिए अब हम लोग बात को हम लोग आगे कैरी करते हैं। देखिए चाचा, ऐसे तो आप समझते हैं, चाचा जो उपनाम है ये किसका है, ये नेहरू का है। नहीं, चाचा जो है ना ये नेहरू को चाचा कहा गया है। चलिए नेहरू भी सीधा लिख सकते हैं, नहीं तो आप समझिए जवाहरलाल नेहरू। चलिए इसके बाद देखते हैं मैन ऑफ पीस, अंग्रेजी में लिखना पड़ेगा, नहीं मैन ऑफ पीस कहा गया है, ठीक है। ये भाई कौन से थे जिनको मैन ऑफ पीस कहा गया? ये नन्हे, इनका एक और नाम है नन्हे, थोड़ा ध्यान दिया जाए। ये जो दोनों नाम ये अपने परिवार के सबसे छोटे थे तो इनको कह दिया गया नन्हे। वैसे इनका जो पॉलिटिकल नेम था वो मैन ऑफ पीस था, और ये थे लाल बहादुर शास्त्री, और ये थे लाल बहादुर शास्त्री थे। चलिए इसके बाद प्रियदर्शनी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, ये तो बाद में ऑफिशियल नाम भी हो गया था, प्रियदर्शनी, ठीक है ना। ये प्रियदर्शनी जो नाम था ये इंदिरा गांधी का नाम था, ये इंदिरा गांधी का नाम था। और ये नाम किन्होंने दिया था? प्रियदर्शनी जो थे ना, ये जो नाम जो दिया गया, ये नाम दिया गया रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा। ये नाम दिया गया रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा। बाद में तो ये इंदिरा गांधी का ऑफिशियल नेम भी हो गया था, ठीक है, प्रियदर्शनी। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। प्रियदर्शनी के बाद इनका एक और नाम था मदर इंडिया, ठीक है ना। मदर इंडिया एक किताब का नाम है जिसको लिखा गया है ना, एक्चुअली ये पुस्तक का नाम है, ये पुस्तक का नाम है, लेकिन वो इंदिरा गांधी को ही रेफर किया गया है। ये पुस्तक का नाम है, ठीक है ना, और इसको लिखने वाले जो थे वो प्रणय गुप्ते थे। लेखक का नाम है प्रणय गुप्ते। हालांकि मदर इंडिया उन्होंने इंदिरा गांधी को ही कहा है। चलिए, इंदिरा गांधी का एक और निकनेम है आयरन लेडी ऑफ इंडिया, ठीक है ना। ये भारत की ये महिला, लौह महिला थी, आयरन लेडी ऑफ इंडिया, ये निकनेम है इंदिरा गांधी का, आप ऐसा समझिए। इनका एक और निकनेम था, राजनीति क्षेत्र में ज्यादा इस्तेमाल होता था, गूंगी गुड़िया, ठीक है ना, ये इनको गूंगी गुड़िया भी कहा गया है, ठीक है। तो ये सारे निकनेम है वो इंदिरा गांधी के लिए है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, अजात शत्रु, जिसका कोई शत्रु ना हो, कोई दुश्मन ना हो, ऐसा कोई है क्या? या भीष्म पितामह, या भीष्म पितामह इनका एक और नाम है, और ये नाम है अटल बिहारी वाजपेयी का। ये नाम है अटल बिहारी वाजपेयी का। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये सारी बातें एग्जाम्स को सूट करेंगे, ऐसा नहीं है कि मैं आपको कोई अनर्गल बात दे रहा हूं। ये सारे जो चीजें ना एग्जाम्स के लिए हैं, तो आपको थोड़ा सा इसको थोड़ा सा सजगता से देखना होगा। अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है ना, ये निकनेम है। चलिए, तो ये निकनेम और ये प्रधानमंत्री हुए। अब हम लोग बात करेंगे कि किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में क्या-क्या घटित हुआ, जो कि काफी इंपॉर्टेंट होंगे। चलिए वो थोड़ा सा चीज को देखा जाए। अब हमारा अगला जो सेशन है इवेंट्स है कि किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में क्या-क्या हुए, खासतौर पर कुछ समझौता को लेकर हम बात करेंगे। चलिए तो थोड़ा सा इवेंट देख लेते हैं। तीन ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनके कार्यकाल के इवेंट को देखना एग्जाम्स के लिए जरूरी है। एक है जवाहरलाल नेहरू, दूसरा है लाल बहादुर शास्त्री और तीसरा इंदिरा गांधी। ये तीनों ऐसे प्रधानमंत्री हुए हमारे देश के जो कि वो टॉलेस्ट फिगर हैं प्रधानमंत्री के। जितने भी अभी तक देश में प्रधानमंत्री हुए हैं इनमें ये टॉलेस्ट फिगर हैं, खासतौर पर लाल बहादुर शास्त्री। चलिए तो इवेंट्स देख लिया जाए कि किसके समय में क्या-क्या हुआ था। चलिए सबसे पहले हम जवाहरलाल नेहरू के बारे में देखते हैं। जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल में क्या-क्या घटनाएं घटी जो कि मतलब काफी इंपॉर्टेंट हुई। चलिए जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल में जो होने वाली प्रमुख घटनाएं हैं उसको थोड़ा सा हम लोग देखते हैं। चलिए सबसे पहले पंचशील समझौता हुआ, ठीक है ना। इनके कार्यकाल में सबसे पहले पंचशील समझौता हुआ, आप ऐसा समझिए। पंचशील समझौता किसके किसके बीच हुआ था? तो भारत और चीन के बीच।
पंचशील समझौता किसके बीच हुआ था? तो भारत और चीन के बीच, ठीक है ना, भारत और चीन। ये बहुत, ये प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल का एक बहुत इंपॉर्टेंट ये पहलू है कि भारत और चीन के बीच ना पंचशील समझौता हुआ था। इसमें एक तरफ से भारत के प्रधानमंत्री नेहरू थे जिन्होंने साइन किया था। यह समझौता कब हुआ था? तो ये 1954 में हुआ था, 29 अप्रैल, आप ऐसा समझिए 29 अप्रैल 1954 में ये समझौता हुआ था, ठीक है। तो इसमें सिग्नेचर कौन किए थे? तो भारत के उस समय प्रधानमंत्री नेहरू थे, ठीक है। तो नेहरू, आप ऐसा समझिए जवाहरलाल नेहरू इसके जो सिग्नेटरी थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है ना। और जो चीन के उस समय के जो प्रधानमंत्री थे, चीनी प्रधानमंत्री, चीनी प्रधानमंत्री है ना, चाई एंड चाउ एंड लाई, इनका नाम थोड़ा सा अजीब टाइप का है, चाउ एंड लाई। चलिए, तो ये पंचशील समझौता हुआ था भारत और चीन के बीच। इसी पंचशील समझौते के बाद ना एक बहुत इंपॉर्टेंट नारा दिया गया था, ठीक है ना, एक बहुत इंपॉर्टेंट नारा दिया गया था, हिंदी चीनी भाई भाई, ठीक है ना। इसी इसी पंचशील समझौते के बाद एक नारा दिया गया था, नारा का नाम था हिंदी चीनी, हिंदी चीनी भाई भाई। चलिए, तो ये पंचशील समझौता हुआ। इसके बाद फिर चीन ने भारत पर आक्रमण कर दिया और भारत की इसमें हार हुई। जवाहरलाल नेहरू के समय का दूसरा एक और समझौता थोड़ा सा देख लेते हैं, वो था दिल्ली पैक्ट, ठीक है ना। ये तो भारत जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल के बीच के दौरान हुए समझौते की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है ना। नेक्स्ट हमारा हुआ दिल्ली पैक्ट। दिल्ली पैक्ट किसके बीच हुआ था? तो भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था, भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था 1955 में, ठीक है ना। ये घटना जो घटी थी वो सॉरी 1950 में, 8 अप्रैल, ठीक है ना, 8 अप्रैल 1950 को ये घटना घटी थी। 8 अप्रैल 1950 को ये घटना घटी थी, ठीक है ना। ये मतलब ये पैक्ट हुए थे। तो उस समय कौन थे भारत के प्रधानमंत्री? जवाहरलाल नेहरू। किसके किसके बीच हुआ था? जवाहरलाल नेहरू और जो पाकिस्तान की इस समय के जो प्रधानमंत्री थे, ठीक है ना, वो लियाकत अली खां। और पाकिस्तानी प्रधानमंत्री, आप ऐसे समझिए, पाकिस्तानी प्रधानमंत्री लियाकत अली खां के बीच ये लियाकत अली खान के बीच ये समझौता हुआ था। तो जवाहरलाल नेहरू के समय में दो समझौते हुए, एक था पंचशील समझौता और दूसरा था दिल्ली पैक्ट, ठीक है ना। ये काफी इंपॉर्टेंट, देखिए ये सब जो समझौते हुए हैं ये काफी इंपॉर्टेंट समझौते हैं, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते। ये जो समझौते हुए हैं ना, ये पंचशील समझौता तो समझिए कि ये भारत और चीन के बीच एक बहुत बड़ी पृष्ठभूमि है, ठीक है ना। इसके बीच भारत और भारत ने ये समझा कि चीन जो है वो समझौते को फॉलो करेगा और भारत उस समय मिलिट्री तौर पर है ना थोड़ा सा प्रिपेयर नहीं था। इसका फायदा उठाते हुए चीन ने भारत के एक बहुत बड़े भूभाग पर कब्जा कर लिया। तो चलिए, जवाहरलाल नेहरू के बीच के कार्यकाल के बीच का ये ये एक्ट इवेंट है। चलिए अब हम हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। देखिए अब हम लोग देखते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री, अब हमारा जो चीज है ना वो होगा लाल बहादुर शास्त्री, कि लाल बहादुर शास्त्री के समय में होने वाली मुख्य घटनाएं कौन सी थी, थोड़ा सा अब उसको हम लोग देखते हैं। तो अब हमारा होगा लाल बहादुर शास्त्री। देखिए लाल बहादुर शास्त्री एक बहुत मतलब बहुत ही विकट स्थिति में ना उन्होंने प्रधानमंत्री पद को संभाला था, लेकिन उनका जो नेतृत्व क्षमता था वो पंडित नेहरू के नेतृत्व क्षमता से ज्यादा है ना ज्यादा कुशल था। चलिए तो लाल बहादुर शास्त्री को अब हम लोग देखते हैं कि इनके समय की मेजर बातें क्या हैं। देखिए इनके समय में ताशकंद समझौते हुए, पहले आप ऐसे समझिए, ताशकंद समझौते, ताशकंद डिक्लेरेशन इसको इंग्लिश में कहते हैं, समझौता को डिक्लेरेशन समझिए। ये भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ 1966 में, ठीक है ना, 1966 में घटा ताशकंद में, ठीक है ना, जो कि आज ये ताशकंद कहाँ है, उस समय ये है ना फॉर्मर यूएसएसआर में था, आज ये उज्बेकिस्तान में है, आज के डेट में ये उज्बेकिस्तान में है, आप ऐसा समझिए। उस समय वो यूएसएसआर में था, जिस समय समझौता हुआ था उस समय वो यूएसएसआर था, जो कि आज वो उज्बेकिस्तान हो गया है। यहीं पर बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यहीं पर लाल बहादुर शास्त्री का देहांत हुआ था ताशकंद में ही। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, लाल बहादुर शास्त्री का देहांत कहाँ हुआ था, ताशकंद में ही, ठीक है ना, लाल बहादुर ताशकंद में ही लाल बहादुर शास्त्री का देहांत हुआ था। चलिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इस समय सिग्नेचर किसके किसके बीच हुआ था, तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री थे और पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान के बीच, ठीक है ना। तो सिग्नेचर किसके बीच हुआ था, समझौता किसके बीच हुआ था, तो लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है ना, और पाकिस्तानी राष्ट्रपति पाकिस्तानी राष्ट्रपति, ठीक है ना, अयूब खान के बीच ये बात हुआ था। चलिए, तो लाल बहादुर शास्त्री के समय में जो देश जो समझौता से गुजरा उसका नाम था ताशकंद समझौता। चलिए अब हम लोग बात करते हैं इंदिरा गांधी के कार्यकाल में, थोड़ा सा देखते हैं इंदिरा गांधी के कार्यकाल में कौन सा समझौता हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट बात आपके एग्जाम्स के लिए तो टॉप क्लास की बातें हैं, ये सारे समझौते से रिलेटेड सवाल जरूर आपको देखने को मिलेंगे। चलिए देखते हैं, इंदिरा गांधी के समय में जो समझौता हुआ था उसका नाम था शिमला एग्रीमेंट, है ना, शिमला समझौता। शिमला समझौता, इस समय पाकिस्तान की बुरी तरह से हार हुई थी, पाकिस्तान किसी तरह का शांति चाहता था, तो वो शिमला समझौता हुआ, ठीक है ना। इस समय देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, तो ये इंदिरा गांधी के बीच, इंदिरा गांधी और पाकिस्तान के जो उस समय के जो प्रधानमंत्री राष्ट्रपति थे, सॉरी जो राष्ट्रपति थे जुल्फिकार भुट्टो, ठीक है ना, उनके बीच ये समझौता हुआ था। इंदिरा गांधी और आ, पाकिस्तानी राष्ट्रपति, आप ऐसे समझ ले, पाकिस्तानी राष्ट्रपति, इंदिरा गांधी तो प्रधानमंत्री थी, ठीक है ना, पाकिस्तानी राष्ट्रपति जुल्फिकर, जुल्फिकर, ठीक है ना, अली भुट्टो, ठीक है ना, जुल्फिकर अली भुट्टो के बीच ये समझौता हुआ था। चलिए अब हम लोग और देखते हैं कि ये तो समझौता वाली बात हो गई, अब हम कुछ और इंपॉर्टेंट बातें देखते हैं कि जवाहरलाल नेहरू के समय में और कौन-कौन सी घटनाएं घटी। अभी तो मैंने जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और इंदिरा गांधी के समय में हुई समझौतों के बारे में बात किया। तो लाल बहादुर शास्त्री के समय में जो समझौते हुए थे वो पंचशील समझौते हुए थे। इसी समझौते के बाद हिंदी चीनी भाई भाई का नारा दिया गया था। फिर दिल्ली पैक्ट हुआ, ठीक है ना, जिसमें अल्पसंख्यकों के अधिकार के बारे में वो समझौता मेनली था कि एक दूसरे, जैसे कि भारत में जो अल्पसंख्यक थे मुस्लिम थे और पाकिस्तान में जो अल्पसंख्यक थे मेनली वो हिंदू थे और भी थे, ठीक है, तो उनके अधिकारों की सुरक्षा के बारे में वो समझौता हुआ था। जबकि ताशकंद समझौता पैंसठ के युद्ध के बाद की वो समझौता थी, ठीक है ना। इसी समय ताशकंद में 1966 में लाल बहादुर शास्त्री की एक रहस्यमयी तरीके से मृत्यु हो गई थी। इंदिरा गांधी के शासनकाल में जो मुख्य समझौते हुए थे वो शिमला समझौता था, जिसमें पाकिस्तान के भुट्टो और इंदिरा गांधी के बीच समझौता हुआ। चलिए अब हम ये देखेंगे कि जवाहरलाल नेहरू के शासनकाल में और कौन-कौन से काम हुए, ठीक है ना, उनका और कार्यकाल किन चीजों के लिए जाना जाएगा। तो चलिए एक बार फिर से हम जवाहरलाल नेहरू की तरफ आते हैं। चलिए, इन्होंने क्या क्या किया देश के लिए, क्या क्या किया प्रधानमंत्री के तौर पर। हमें स्वतंत्रता संग्रामी के तौर पर नहीं देखना है, हमें प्रधानमंत्री के तौर पर देखना है कि प्रधानमंत्री के तौर पर इन्होंने क्या क्या काम किया। तो सबसे पहले देश में उद्योग धंधों को बढ़ाने का काम किया, यानी कि औद्योगिकरण की शुरुआत। आप इसको सिंपल भाषा में समझिए, औद्योगिकरण, औद्योगिकरण की शुरुआत किनका देन है? जवाहरलाल नेहरू का देन है, ठीक है ना। औद्योगिकरण की शुरुआत जो हुआ वो जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल में हुआ। दूसरा हम ये समझना चाहते हैं कि जो दूसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि इन्होंने पुर्तगालियों से, ठीक है ना, गोवा को छीना, पुर्तगालियों से गोवा छीना, ठीक है। इनका जो विदेश नीति था ना वो गुट निरपेक्षता पर आधारित था, है ना। नेहरू का जो विदेश नीति था, विदेश नीति था वो किस पर आधारित था? गुट निरपेक्षता पर, गुट निरपेक्षता पर आधारित था। मतलब गुट निरपेक्षता का मतलब कि हम किसी देश का पक्ष नहीं लेंगे पर आधारित था, ठीक है ना। चलिए चलिए चौथा और इंपॉर्टेंट बात हम इनके बारे में जानते हैं जवाहरलाल नेहरू के बारे में कि इन्होंने लोकतंत्र, समाजवाद, ठीक है ना, इत्यादि को बढ़ावा दिया, है ना। इन्हें आर्किटेक्ट ऑफ, और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि किस व्यक्ति को, है ना, भारत का निर्माता, आधुनिक भारत का निर्माता कहते हैं, तो वो है, है ना, जवाहरलाल नेहरू। इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें आधुनिक भारत का निर्माता कहा जाता है, ठीक है ना, वो है जवाहरलाल नेहरू। तो ये जवाहरलाल नेहरू के बारे में इंपॉर्टेंट बातें हुई। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। देखिए जवाहरलाल नेहरू से संबंधित कुछ और इंपॉर्टेंट बातें आप जानिए। क्योंकि नेहरू एक ऐसे शख्स हैं जिनके बारे में क्वेश्चन नहीं हो, महात्मा गांधी एक ऐसे शख्स हैं जिनके बारे में क्वेश्चन ऐसा नहीं हो, तो ऐसा संभव नहीं है मेरे हिसाब से, ठीक है ना। गांधी, नेहरू, अंबेडकर ये ऐसे शख्स हैं कि चाहे एग्जाम चाहे जो हो, वो किसी ना किसी रूप से ये मौजूद रहते हैं। चलिए जवाहरलाल नेहरू के बारे में कुछ और बातें जान लेते हैं। चलिए जवाहर, देखिए अगर किसी महापुरुष के, ठीक है ना, माता पिता या पत्नी के बारे में जरूर पूछा जाता है, खासतौर पर नाम। तो इन जवाहरलाल नेहरू के माता का नाम था स्वरूप रानी, पिता का नाम तो बहुत जग जाहिर है, पिता इनके थे मोतीलाल नेहरू। चलिए, और इनकी पत्नी का नाम था कमला नेहरू। चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं। इनकी पत्नी का जो देहांत हुआ था टीबी से हुआ था, ठीक है ना। कमला नेहरू का देहांत का देहांत टीबी से हुआ था। चलिए इसी तरह से लाल बहादुर शास्त्री का भी थोड़ा सा हम लोग जानकारी ले लेते हैं। ये भी बहुत टॉल फिगर है। लाल बहादुर शास्त्री के बारे में भी थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। तो इनके माता का नाम था राम दुलारी, इनके जो पिता का नाम था वह शारदा प्रसाद श्रीवास्तव और इनकी पत्नी का नाम था, ठीक है ना, ललिता शास्त्री। चलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात हम ये याद रखना है कि जवाहरलाल नेहरू का संसदीय क्षेत्र क्या था। जवाहरलाल नेहरू का जो संसदीय क्षेत्र था, ठीक है ना, इनका जो संसदीय क्षेत्र था वो था फूलपुर, ठीक है। और इनका जो संसदीय क्षेत्र था, अब इनका भी तो ऐसा पढ़ लेते हैं, जिस क्षेत्र से चुनाव लड़ते थे वो था इलाहाबाद और आज की डेट में प्रयागराज। चलिए ये तो नेहरू जी के बारे में इंपॉर्टेंट बातें हो गई। अब हम बात स्टार्ट करते हैं कि जवाहरलाल सॉरी लाल बहादुर शास्त्री के समय में मेजर इवेंट क्या हुए, ठीक है ना। वो तो समझौता था, ताशकंद समझौता था। चलिए अब हम थोड़ा सा मेजर इवेंट देख लेते हैं लाल बहादुर शास्त्री के समय की। इनके समय में होने वाला सबसे पहले तो ये समझिए कि 1965 का युद्ध हुआ जिसमें कि भारत की विजय हुई। 1965 का युद्ध हुआ इंडिया पाकिस्तान के बीच, इंडो पाक के बीच जो युद्ध हुआ उसमें पाकिस्तान की पराजय हुई, ठीक है ना, पाक की पराजय हुई। और इसके बाद वही लाहौर डिक्लेरे सॉरी ताशकंद डिक्लेरेशन हुआ। चलिए दूसरा चीज, इन्होंने श्वेत क्रांति, है ना, इनके समय में ना श्वेत क्रांति हुई, श्वेत क्रांति हुई, ठीक है ना, व्हाइट रिवॉल्यूशन जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं व्हाइट रिवॉल्यूशन, वो नेहरू के सॉरी वो लाल बहादुर शास्त्री के समय में हुई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है व्हाइट रिवॉल्यूशन। इससे देश में दूध के उत्पादन में काफी बढ़ोतरी हुई, काफी आ, मतलब देश का जो दूध है वो काफी बढ़ा, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं इंदिरा गांधी के समय की। अब हम मेजर इवेंट को देखते हैं। इंदिरा गांधी एक ऐसी प्रधानमंत्री हुई जिन्होंने अपने शासनकाल में, चूंकि इनका शासनकाल भी काफी लंबा था, नेहरू के बाद सर्वाधिक लंबा शासनकाल इन्हीं का था, और इनके शासनकाल में ना काफी कुछ हुए। थोड़ा सा उनको देखा जाए कि इनके शासनकाल में होने वाले मुख्य घटनाएं कौन कौन सी थी। खासतौर पर इन्होंने जो पाकिस्तान को दो भागों में तोड़ दिया, इनके सबसे <coughs> इनके शासनकाल के बारे में सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि है, ठीक है ना। इन्होंने पाकिस्तान को बांग्लादेश में विभक्त कर दिया। तो सबसे पहले तो ये देखते हैं कि इंदिरा गांधी के शासनकाल में क्या हुआ, पाकिस्तान का विभाजन हुआ, ठीक है ना। 1971 में पाकिस्तान की करारी हार हुई। 1971 में पाकिस्तान की करारी हार हुई, पाकिस्तान की करारी हार हुई। चलिए, इसके बाद इंदिरा गांधी के समय में क्या हुआ था? ग्रीन रिवॉल्यूशन। देश में उस समय अनाज की काफी कमी आई थी और भारत और अमेरिका के संबंध कुछ खराब हो गए थे, ठीक है ना, तो आयात में थोड़ा दिक्कत हो रहे थे। इसके बाद इंदिरा गांधी ने क्या किया कि भारत में ग्रीन रिवॉल्यूशन किया, ग्रीन रिवॉल्यूशन का रास्ता बनाया। तो इसका हरी हरित क्रांति, आप इसको अगर हिंदी में कहते हैं तो हरित क्रांति किसके समय में हुई? तो इंदिरा गांधी के समय में हुई। तीसरा और इंपॉर्टेंट बात क्या है देखिएगा, इंदिरा गांधी ने 14 निजी बैंकों को राष्ट्रीय राष्ट्रीयकृत BANK में बदल दिया, यानी कि 14 जो निजी BANK थे, ठीक है ना, इनको नेशनलाइज कर दिया गया, निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। चलिए, ये इंदिरा गांधी के समय की मुख्य बातें हैं, ठीक है ना, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए, इसी के बाद यहाँ पर एक आ, आ, भारत ने सबसे पहले है ना अपना परमाणु परीक्षण किया था और उसका नाम दिया गया था ना कि बुद्ध मुस्कुराए, ठीक है ना, उसका एक दिया गया था smiling Buddha. Smiling Buddha, smiling Buddha का संबंध किससे है? बुद्ध बुद्ध के मुस्कुराने से नहीं है, स्माइलिंग बुद्धा का संबंध परमाणु परीक्षण से है। आप ऐसे समझिए, स्माइलिंग बुद्धा का संबंध परमाणु परीक्षण से है। चलिए, तो ये इंपॉर्टेंट बात है, बहुत और बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और सबसे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो कि इंदिरा गांधी के समय में हुआ और उनके वो मौत का कारण भी बना, ठीक है ना, वो है ऑपरेशन ब्लू स्टार। ये इंदिरा गांधी के समय में ही हुआ था, जिसमें उन्होंने, ठीक है ना, गोल्डन टेम्पल में सैनिकों को मिलिट्री मतलब मिलिट्री एक्शन लेने को ऑर्डर दे दिया और उसमें खालिस्तानी जो भिंडरवाल जो खालिस्तानी जो नेता था उसमें वो मारा गया और इसमें सैकड़ों सिख भी मारे गए थे, ठीक है ना। और इसी के रिवेंज में उनके जो अंगरक्षक थे उन्होंने इंदिरा गांधी की हत्या कर दी। तो ऑपरेशन ब्लू स्टार किसके समय में हुआ था? तो इंदिरा गांधी के समय में। तो बच्चों, आज का हमारा वीडियो सेशन इतना ही रहा। ये वीडियो आपको कैसा लगा, इसमें और क्या-क्या सुधार किया जा सकता है, ये सारी बात एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप इनको शुरू से अंत तक जरूर देखें। अगर आपको कुछ इसमें लगता है कि कुछ खामियां हैं या कुछ बातें कहनी है तो अपने कमेंट बॉक्स में उसको आप जरूर एक्सप्रेस करें। अगर आप नए हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें। Thank you very much.